Hello everyone, welcome to A1 Education. और हम जो एलएलबी की कोर्स पढ़ रहे हैं उसमें हमारा एक इंपॉर्टेंट पेपर है जिसका नाम है law relating to criminal procedure, juvenile justice and probation of offender. इस इस सब्जेक्ट में, इस पेपर में हम दो एक्ट इसके साथ पढ़ रहे हैं। एक है Criminal Procedure Code, अगला है जुवेनाइल जस्टिस और एक है प्रोबेशन ऑफ ऑफेंडर्स एक्ट। तो जो हमारा इम्पॉर्टेंट एक सिलेबस है, एक टॉपिक है, एक पेपर है जिसका नाम है, सबसे पहले हम नाम याद कर लेते हैं। एक है Criminal Procedure Code, फिर उसके साथ हम जो पढ़ेंगे वो है जुवेनाइल जस्टिस एक्ट के बारे में और एक हम पढ़ेंगे प्रोबेशन ऑफ ऑफेंडर्स के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं क्रिमिनल प्रोसीजर क्या होता है। ये एक प्रोसीजरल कोड है, एक प्रक्रियात्मक विधि है जिसके अंदर आईपीसी के अंदर जितने भी अपराध किए गए हैं, जितने भी अपराध बताए गए हैं, उनकी क्या प्रोसीजर बनेगी, उनके क्या रूल्स बनेंगे, वो सब हम सीआरपीसी के अंदर पढ़ते हैं। फिर नेक्स्ट है जुवेनाइल जस्टिस। जो जुवेनाइल्स होते हैं, जो 18 वर्ष से कम आयु के बालक होते हैं, उनके बारे में जो प्रोसीजर है वो बताई गई है कि उनके अगर उनके विरुद्ध कोई अपराध किया गया है या 18 वर्ष से कम आयु के किसी बालक ने कोई अपराध किया है, उनको किस तरह से जांच के दौरान रखा जाएगा, कहाँ पर उनको उनके लिए पुनर्वास की व्यवस्था की जाएगी और उनके विरुद्ध जो अपराध होंगे उनकी क्या पेनल्टीज है, क्या शास्तियां हैं, वो सब हम उसके अंदर पढ़ेंगे। फिर अगला है प्रोबेशन ऑफ ऑफेंडर्स एक्ट। इसमें हम पढ़ेंगे कि किसी व्यक्ति जो 21 वर्ष से कम आयु का है उसने कोई अपराध किया है, उसको परिवीक्षा का लाभ दिया जाता है, प्रोबेशन का लाभ दिया जाता है। जहां गंभीर प्रकृति के मामले नहीं होते उन मामलों में उनको परिवीक्षा का लाभ दिया जाता है। तो बहुत अच्छा और बहुत इंटरेस्टिंग ये हमारा सब्जेक्ट है। तो हम अपने आप सबसे पहले हमने अपना नाम याद कर लिया है कि एक हम पढ़ेंगे criminal procedure code, juvenile justice act और प्रोबेशन ऑफ ऑफेंडर्स एक्ट। तो हम इसका सिलेबस डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले हमारा जो फर्स्ट टॉपिक होगा वो होगा प्रिलिमिनरी। उसके अंदर हम पढ़ेंगे कि इसका ऑब्जेक्ट क्या है, इसका एक्सटेंट क्या है और इसकी कुछ डेफिनेशंस जो चैप्टर वन में दी गई है। किसी भी एक्ट को पढ़ने के लिए उसकी जो परिभाषाएं होती हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। तो पहला जो हमारा है प्रिलिमिनरी, इसके अंदर हम इसका उद्देश्य, इसका एक्सटेंट कहाँ तक है और इसकी कुछ परिभाषाएं इंपॉर्टेंट वो पढ़ेंगे। नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है ड्यूटीज ऑफ पब्लिक। पब्लिक की क्या ड्यूटी होती है अगर वो किसी अपराधी को कोई अपराध करते हुए भागता हुआ देख रहे हैं तो उनकी क्या ड्यूटी होती है, किस तरह उनको पुलिस और मजिस्ट्रेट को हेल्प करनी चाहिए। तो to assist police and magistrate, तो वो किस तरह से हेल्प करेंगे, क्या प्रोसीजर होगी, वो सब हम यहाँ पढ़ने वाले हैं। अगला है to give information about certain offences. किसी पर्सन को, पब्लिक को पता है कि कोई अपराध हुआ है, कारित हुआ है, उस अपराध के बारे में वो इंफॉर्मेशन कैसे देंगे, कौन कौन से ऐसे अपराध हैं जिनके बारे में उनको इंफॉर्मेशन देनी होगी। तो ये है हमारी एक फर्स्ट टॉपिक प्रिलिमिनरी का। नेक्स्ट है क्रिमिनल कोर्ट्स। जब हम सीआरपीसी की प्रोसीजर पढ़ेंगे तो हमें सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कि किसी अपराध के लिए किसी मजिस्ट्रेट की क्या अधिकारिता है, क्या उसका जुरिस्डिक्शन है, उसका एरिया क्या है। तो इसमें हम कुछ कोर्ट्स के बारे में पढ़ेंगे, मजिस्ट्रेट्स के बारे में पढ़ेंगे। अलग-अलग कोर्ट्स होती हैं और उनकी अधिकारिता भी अलग-अलग होती है। तो पहला है टेरिटोरियल डिवीजन एंड क्लासिफिकेशन, कि हर एक मजिस्ट्रेट की टेरिटोरियल डिवीजन क्या होगी और उनका वर्गीकरण क्या होगा। तो हमारे जो कोर्ट्स हैं, जो न्यायालय हैं, उनका वर्गीकरण क्या होगा, तो ये हम पढ़ेंगे चैप्टर 11 सेक्शन 10, 14, 15, 19, 22 एंड 23 में। फिर उसके बाद में बात आती है कि हमने वर्गों में तो बांट दिया हमारे जो न्यायालय है उनको, लेकिन उनके पास क्या शक्तियां हैं, उनकी पावर्स क्या है, वो कितने तक की पनिशमेंट के निर्णय सुना सकते हैं या उनकी अधिकारिता क्या है। तो ये हम पढ़ेंगे चैप्टर 3 में सेक्शन 26 टू 31। अब बात आती है प्री ट्रायल प्रोसीजर क्या होता है। ट्रायल तो बाद में शुरू होती है, कोर्ट में मामला पहुंचता है, उससे पहले की क्या प्रक्रिया होती है। प्रोसेस टू कंपेल अपीयरेंस, किसी व्यक्ति को कैसे कंपेल किया जाता है उसकी हाजिरी के लिए, उसकी अपीयरेंस के लिए। उसके बाद है process to compel production of thing, किसी व्यक्ति को किस तरह से बाउंड किया जा सकता है, कंपेल किया जा सकता है, उसके पास कोई दस्तावेज है या ऐसी कोई चीज है जिसको प्रोड्यूस करने के लिए, जिसको प्रस्तुत करने के लिए। फिर है नेक्स्ट टॉपिक है अरेस्ट ऑफ पर्सन, किसी व्यक्ति को गिरफ्तार कैसे किया जाएगा, उसकी क्या प्रक्रिया होगी, कौन उसको गिरफ्तार कर सकता है, वारंट के साथ गिरफ्तार करेंगे या वारंट के बिना गिरफ्तार करेंगे। नेक्स्ट टॉपिक है information to police and their power of investigation. Police को इंफॉर्मेशन कैसे दी जाएगी और पुलिस की पावर्स क्या होंगी इन्वेस्टिगेशन के बारे में, पुलिस की जो पावर्स होती हैं किस तरह से पुलिस इन्वेस्टिगेशन करेगी, वो सारी प्रोसीजर हम इस टॉपिक में पढ़ेंगे। नेक्स्ट है बेल। किसी व्यक्ति को गिरफ्तार किया जाता है तो उसे बेल पे भी छोड़ा जाता है, तो उसको बेल पर किस तरह से छोड़ा जाएगा, कौन-कौन से अपराधों में जमानती अपराध होते हैं और अजमानती अपराध होते हैं, तो ऐसे कौन से अपराध होते हैं जिनमें उसको बेल पर छोड़ा जा सकता है, क्या अजमानती अपराध में भी किसी व्यक्ति को जमानत मिल सकती है।
नेक्स्ट होगा jurisdiction of court in inquiries and trial. Inquiry और ट्रायल के तहत जो कोर्ट्स हैं उनकी अधिकारिता क्या होगी, उनका क्षेत्राधिकार क्या होगा, कोर्ट्स का इंक्वायरी और ट्रायल जो है वो कौन सी कोर्ट में किस तरह चलेगी। फिर है maintenance of public order and tranquillity. Public order को मेंटेन करने के लिए कि क्या प्रोसीजर होती है जब किसी पुलिस अधिकारी को या किसी मजिस्ट्रेट को ये पता लगता है कि वहाँ पर लोक शांति भंग होने वाली है, तो वो उस पब्लिक ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए क्या प्रोसीजर अपनाते हैं, क्या प्रक्रिया अपनाते हैं। फिर अब हमारा जो टॉपिक है वो है jurisdiction of court in inquiries and trial. Inquiry और ट्रायल में कोर्ट्स का जुरिस्डिक्शन क्या होता है, क्षेत्राधिकार क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट ये हमारा टॉपिक है। कोर्ट्स को पता होना चाहिए कि क्या उनके पास जो मैटर आया है क्या वो उनके जुरिस्डिक्शन के अंतर्गत आता है। ये बात वकीलों को भी पता होनी चाहिए कि उनको अपना केस कहाँ फाइल करना है। फिर एक टॉपिक है complaints to magistrate and cognizance of offence. किसी ऑफेंस की कंप्लेन मजिस्ट्रेट के समक्ष कैसे जाएगी और कैसे कोई किसी अपराध का संज्ञान लेंगे, तो ये टॉपिक है हमारा कि मजिस्ट्रेट के पास में कंप्लेन किस तरह से जाएगी, उसके बाद में क्या प्रोसीजर होगी, वो उसका संज्ञान किस तरह से लेंगे, वो कैसे किसी को अपने समक्ष हाजिर होने के लिए बुलाएंगे, ये सारी जो चीज़ें हम इसमें पढ़ेंगे। फिर अगली बात आती है चार्ज। किसी अपराध का जो अभियोग लगा है, चार्ज लगा है, वो क्या होता है। चार्ज जब लिखा जाता है उस चार्ज की कंटेंट्स क्या-क्या होते हैं, उसकी अंतर वस्तुएं क्या-क्या होती हैं। अगली बात आती है जब ट्रायल, अब हम पहुंच गए हैं ट्रायल तक, तो कौन-कौन सी ट्रायल होती है, विचारण होता है, types of trial. Trial before court of session, court of session के समक्ष विचारण होता है। तो एक तो हम पढ़ेंगे कोर्ट ऑफ सेशन की ट्रायल, फिर हम पढ़ेंगे ट्रायल ऑफ समन और वारंट। अब अलग-अलग केस होते हैं, कुछ केसेस होते हैं समन केस और कुछ केस होते हैं वारंट केस, वो हम डिटेल में अपने क्वेश्चंस में पढ़ेंगे। लेकिन उनकी ट्रायल कैसे चलेगी, समन केस की ट्रायल की क्या प्रोसीजर होगी और वारंट केस की ट्रायल की क्या प्रोसीजर होगी। फिर बात आती है समरी ट्रायल। जब हम स्पीडी ट्रायल चाहते हैं, हमें जल्दी निर्णय चाहिए, क्योंकि हमारे यहाँ एक रूल है कि justice delayed is justice denied. तो अगर हमें स्पीडी जस्टिस चाहिए है, जल्दी हमें अपना न्याय चाहिए है, तो उसके लिए एक समरी ट्रायल की व्यवस्था हमारे सीआरपीसी में की गई है, जहां पर संक्षिप्त विचारण किया जाता है और किसी मामले को जल्द से जल्द निपटाया जाता है। तो ये समरी ट्रायल क्या होती है। फिर हमारा टॉपिक है जजमेंट। कोई मामला कोर्ट तक पहुंचा है, उसकी विचारण के बाद जो आता है वो आता है उसका निर्णय। तो जजेस जो होते हैं, न्यायालय किस तरह से अपने जजमेंट लिखते हैं, किस लैंग्वेज में वो लिखा जाता है, कहाँ पर उनके हस्ताक्षर होते हैं, तो ये हम इस जजमेंट वाले टॉपिक में पढ़ने वाले हैं। अब हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है जजमेंट आ गया। अब जजमेंट के बाद क्या होगा? अगर कोई व्यक्ति उस जजमेंट से व्यथित है, वो उसको नहीं मान रहा है, तो वो क्या करेगा? अपील करेगा। तो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है अपील का। तो अपील की क्या प्रोसीजर होती है, कौन से कोर्ट्स की अपील कहाँ जाएगी, कौन से कोर्ट्स में जाएंगी, कौन उनको सुनने के लिए सक्षम है, ये सारी बातें हम अपील के चैप्टर में पढ़ेंगे। फिर बात आती है रेफरेंस और रिवीजन की। पुनर्विलोकन एक शब्द है, किसी को कोई मामला किसी दूसरे जो छोटे कोर्ट्स हैं, अधीनस्थ जो कोर्ट हैं, वो किसी मामले में किसी अपने हायर कोर्ट्स की राय चाहते हैं, तो वो कैसे उनको रेफर करेंगे और कैसे किसी मामले का रिवीजन किया जाएगा जब किसी को ये लग रहा है कि इस केस में जो सुनवाई हुई है वो प्रॉपर नहीं हुई है, तो उस मामले में कैसे उसका रिवीजन किया जाएगा। तो ये था हमारा सीआरपीसी का सिलेबस। मैं आपको बता चुकी हूँ कि इसके साथ हम कुछ और भी पढ़ने वाले हैं। इसमें एक लास्ट में जो टॉपिक है ये था हमारा सारा प्रोसीजर, लेकिन इसके बाद में मिसलेनियस प्रोविजंस आते हैं जहां पर हम इनके अलावा भी कुछ बातें पढ़ेंगे। पहली होती है period of limitation. Limitation period क्या होगा किसी मामले में, कब तक वो कोर्ट तक पहुंचाया जा सकता है। नेक्स्ट होता है इर्रेगुलर प्रोसीडिंग, जो प्रोसीडिंग जो कार्रवाइयां कोर्ट में चलती हैं वो कब इर्रेगुलर हो जाती हैं, कब वो गलत हो जाती हैं। अगला है legal aid to accused at state of expenses. राज्य के खर्चे पे किसी अभियुक्त व्यक्ति को लीगल एड कैसे दी जाती है, लीगल फैसिलिटी कैसे प्रोवाइड कराई जाती है। सेक्शन 304 में हम इसके बारे में भी पढ़ने वाले हैं। फिर है पार्डन टू एन अकम्प्लिश, कोई अभियुक्त व्यक्ति है उसकी सजा को कम कैसे किया जाता है, क्या प्रोसीजर होती है, कौन से मामले होते हैं जिसमें उसकी सजा को कम किया जा सकता है। फिर हाई कोर्ट की अंतर्निहित शक्तियां क्या हैं, इनहेरेंट पावर्स क्या हैं हाई कोर्ट के पास में। और एक इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है इसमें maintenance of wife, children and parent. किसी व्यक्ति के ऊपर क्या दायित्व होता है, किस तरह से उसको अपनी वाइफ, चिल्ड्रन और पेरेंट्स की मेंटेनेंस का एक ड्यूटी होती है जो उसे पूरी करनी होती है। अगर वो अपनी ड्यूटी नहीं पूरी करता है तो उसकी प्रोसीजर क्या है, किस तरह से उसको उसकी वाइफ, चिल्ड्रन और पेरेंट्स को वो मेंटेनेंस दिलाई जाएगी। तो ये था हमारा सीआरपीसी का सिलेबस। उसके बाद मैंने आपको बताया कि हम दो एक्ट और पढ़ेंगे इसके साथ में, एक है जुवेनाइल जस्टिस एक्ट और एक है प्रोबेशन ऑफ ऑफेंडर्स एक्ट। तो जुवेनाइल जस्टिस एक्ट के सिलेबस देखते हैं हम। जुवेनाइल जस्टिस एक्ट, इसकी कुछ डेफिनेशंस पढ़ेंगे हम कि इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस क्या है। किसी भी एक्ट को पढ़ने से पहले उसकी डेफिनेशंस, उसकी परिभाषाएं देखनी चाहिए।
उसके बाद में हम देखेंगे कौन कौन सी कॉम्पिटेंट अथॉरिटीज़ या इंस्टीट्यूशंस हैं जो जुवेनाइल्स के या नेग्लेक्टेड जुवेनाइल्स हैं, डिलिक्वेंट जुवेनाइल है, परित्यक्त हैं किशोर, उनको किस तरह से हेल्प करती है, उनको रहने की व्यवस्था, उनके पढ़ाई की, उनकी हेल्थ की, सब तरह की व्यवस्थाओं में हेल्प करती है। तो वो कुछ इंस्टीट्यूशंस के बारे में पढ़ेंगे। इसमें कुछ ऐसे ग्रहों की भी स्थापना की जाएगी, जैसे बाल गृह, संप्रेषण गृह, ये क्या होते हैं, किस तरह के बालकों को इनमें रखा जाता है। फिर जो अथॉरिटीज़ हैं यहाँ पे, जो समितियाँ बनेंगी, जो अथॉरिटीज़ होंगी, उनकी प्रोसीजर क्या होगी, वो किस तरह से अपना कार्य करेंगे। फिर ऐसे कौन से विशेष अपराध हैं जुवेनाइल्स को लेकर, वो भी हम अपने इस एक्ट में पढ़ने वाले हैं। उनके विरुद्ध भी क्या अपराध हैं और उनकी क्या शास्तियां हैं, वो भी हमने अपने इस एक्ट में पढ़ेंगे। तो ये था जुवेनाइल जस्टिस एक्ट का सिलेबस। और इसके साथ जो हम नेक्स्ट एक एक्ट पढ़ने वाले हैं वो है प्रोबेशन ऑफ ऑफेंडर्स एक्ट 1958, परिवीक्षा अधिनियम 1958 का। तो इसमें भी सबसे पहले हम पढ़ेंगे इसकी परिभाषाएं, डेफिनेशंस। फिर कोर्ट की क्या पावर होती है, वो कौन-कौन से ऑफेंडर्स को परिवीक्षा का लाभ दे सकता है गुड कंडक्ट पर। तो power of court to release certain offenders after admonition on probation of good conduct. फिर कोर्ट के पास एक पावर है कि वो जो पीड़ित पक्षकार है उसको कंपनसेशन दिला सकता है और कार्यवाहियों के खर्चे भी दिला सकता है। तो power of court to require release offender to pay compensation under 21 years of age, compensation दिला सकता है जो अभियुक्त होता है उससे। फिर जो परिवीक्षा की जो शर्तें हैं उनमें किस तरह से चेंज किया जा सकता है, variation of conditions of probation. जब स्थितियां बदल जाती हैं तो कोर्ट उनमें उन परिस्थितियों के हिसाब से बदलाव कर सकता है। फिर जो परिवीक्षा पर छोड़े जाते हैं उनको बॉन्ड के हिसाब से उनसे किस तरह का बॉन्ड भरवाया जाता है, किस तरह की श्योरिटीज उनसे ली जाती है, प्रतिभूति उनसे ली जाती है। फिर यहाँ पर हम प्रोबेशन ऑफिसर्स की भी नियुक्ति करेंगे। प्रोबेशन ऑफिसर इसमें नियुक्त किए जाएंगे जिनकी कुछ ड्यूटीज होंगी, तो उन ड्यूटीज के बारे में भी हम इसमें पढ़ेंगे। तो ये था हमारा प्रोबेशन ऑफ ऑफेंडर्स एक्ट का सिलेबस। तो हम अपने इस सिलेबस को वाइडली स्टार्ट करेंगे, अपने दूसरे वीडियोस में हर एक क्वेश्चन को हम डिटेल में समझेंगे। तो अभी के लिए इतना ही। Thank you so much.